Hello friends, welcome to my channel. आज हम देखेंगे कि परवल की पौध में टू जी, थ्री जी और फोर जी कटिंग कैसे करें। तो हम शुरुआत करते हैं। ये वाला पौध है, ये शाखा है, उस पर मैंने पहले टू जी कटिंग नहीं की है, तो पहले ही यहाँ पे मैं टू जी कटिंग करूँगा। ये देख लीजिए। तो क्या हो, मैं यहाँ से काट दूंगा, ये यहाँ से काट दिया, यहाँ से काट दिया। तो क्या होगा, तो यहाँ से यहाँ से और यहाँ से दूसरी ब्रांच निकलेगी। तो उस पर हम थ्री जी कटिंग कर सकते हैं। तो आपको थ्री जी कटिंग भी दिखा दिखाई देता हूँ। तो ये वाला पौध है, उस पर मैंने पहले ही टू जी कटिंग की हुई है। तो क्या हुआ, तो यहाँ से ये ब्रांच निकली, दो शाखा निकली, ये एक ये वाली और ये एक ये वाली। तो इस पर हम थ्री जी कटिंग करेंगे। आप देख सकते हैं, ये वाला पौध यहाँ से काट देंगे। ये देखिए, यहाँ से मैंने काट दिया। और एक ये वाली शाखा ये भी काटनी होगी। आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ से काट दिया। तो ये क्या हुआ, ये थ्री जी कटिंग। अब हम देखेंगे फोर जी कटिंग कैसे करें, तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने पहले से थ्री जी कटिंग की हुई है। ये यहाँ से ब्रांच निकली है और एक यहाँ से निकली है और एक यहाँ से निकली है, आप देख सकते हैं। तो हम इस पे यहाँ से कटिंग कर देंगे, ये वाली ब्रांच यहाँ से कटिंग कर देंगे। तो ये क्या होगा, यहाँ से ब्रांच निकलेगी दूसरी, और हम इसे भी कट कर देते हैं। तो क्या होगा, यहाँ से दो ब्रांच और निकलेगी। तो इस पे क्या होगा, ये मंडप भरने में आसानी होगी। और ये ये ब्रांच हम यहाँ से काट देते हैं, ये काट दी। तो आप देख सकते हैं ये मंडप भरने में आसानी होगी, जल्दी भरेगा और आपकी पैदावार भी बढ़ेगी। ये टू जी, थ्री जी और फोर जी कटिंग का फ़ायदा है, आपकी खेत में आप ज़रूर आजमाइएगा। आपको ये माहिती अच्छी लगी तो चैनल लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर बताइएगा। Thank you.